नमस्कार, आज हम लोग sedimentary rock जिसे अवसादी चट्टान कहते हैं एंड metamorphic rock जिसे हम लोग रूपांतरित चट्टान कहते हैं, उसके बारे में क्या करेंगे, अध्ययन करेंगे। इससे पहले वाले वीडियो में हम लोग igneous rock आग्नेय चट्टान के बारे में क्या कर चुके हैं, अध्ययन कर चुके हैं। जो भी लोग आग्नेय चट्टान वाला वीडियो अगर नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दिया जाएगा, कृपया एक बार उसे अवश्य देख ले। इसके साथ साथ हम लोग rock cycle सेल चक्र के बारे में भी क्या करेंगे, अध्ययन करेंगे। इसमें जो भी नोट्स लिखा गया है वो बहुत ही आसान शब्दों में, आसान भाषा में लिखा गया है, आप एक बार पढ़ के खुद भी समझ सकते हैं। इंग्लिश में लिख दिया गया है, साथ साथ हिंदी में समझा दिया गया है, ताकि दोनों माध्यम के छात्र के लिए यह लाभप्रद सिद्ध होगा। चट्टान से प्रत्येक एग्जाम में एक दो प्रश्न रहता ही रहता है, अतः इस वीडियो को देख के इसका लाभ उठाएँ। जो भी हमारे चैनल पर नए हैं वह इसको क्या करें, सब्सक्राइब कर ले और अपने मित्रों के साथ भी इसे क्या करें, साझा करें। तो आज हम लोग देखते हैं अवसादी चट्टान एवं रूपांतरित चट्टान के बारे में अध्ययन करते हैं। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि अवसाद है क्या, उसके बाद तब हम लोग किस पे आएंगे, अवसादी चट्टान पे आएंगे। तो अवसादी चट्टान में अवसाद यानी कि गाद किसको कहते हैं, तो जो बड़ा बड़ा चट्टान होता है वो फोर्स के कारण, बल के कारण, प्रेशर के कारण या हीट के कारण या छोटे-छोटे टुकड़ा में टूट जाता है, उसी छोटे-छोटे टुकड़ों को क्या कहा जाता है, गाद कहा जाता है, तलछट्टी कहते हैं या अवसाद कहते हैं। और यही जो छोटा-छोटा अवसाद है बाद में फिर से आपस में जुड़कर एक नए प्रकार का क्या बनाता है, चट्टान बनाता है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, अवसादी चट्टान कहते हैं। तो जहाँ भी हम लोग गाद या अवसाद शब्द का उपयोग करेंगे इसका मतलब हो जाएगा बड़े चट्टान का छोटा-छोटा टुकड़ा, वह क्या कहलाता है, अवसाद कहलाता है। कि जैसा कि हम लोग चित्र में दिखा भी दिए कि जो छोटा-छोटा टुकड़ा दिख रहा है यह पहले से मौजूद जो बड़ा चट्टान था उस पर बल लगा होगा या दाब लगा होगा, उसके कारण यह छोटे-छोटे टुकड़ों में टूट गया। और यही जो छोटा-छोटा टुकड़ा है इसी को क्या हम लोग कहते हैं, अवसाद या गाद कहते हैं। तो आगे हम लोग अब लोग देखते हैं अवसादी चट्टान है क्या। तो अब हम लोग देखते हैं sedimentary rock अवसादी चट्टान है क्या, इसके बारे में अध्ययन करते हैं। इसको इंग्लिश में हम लोग लिख दिए और हिंदी में क्या किए हैं समझा दिए। आप एक बार वीडियो देखेंगे तो आपको दोनों माध्यम से आसानी से समझ में आ जाएगा। तो जैसा कि हम लोग लिख दिए हैं कि अवसादी चट्टान sedimentary rock का जो निर्माण होता है वो किसके एकत्रीकरण, किसके एकोमुलेशन के कारण होता है, तो सेडिमेंट्स के यानी कि अवसाद के गाद के एकत्रीकरण के कारण होता है। जब यह जो गाद है, अवसाद है, वह बहुत लंबे समय तक एक जगह जमा हो जाए, चाहे वह समुद्र में जमा रह सकता है या झील में जमा रह सकता है, तो एक नए प्रकार के चट्टान का निर्माण करता है जिसको हम लोग क्या कहते हैं, अवसादी चट्टान या sedimentary rock कहते हैं। तो कह सकते हैं सेडिमेंट के लंबे अवधि तक एक जगह जमा रहने के कारण जिस चट्टान का निर्माण होता है उस चट्टान को क्या कहा जाता है, sedimentary rock या अवसादी चट्टान कहते हैं। और जैसा कि बताएं कि यह सेडिमेंट आता कहाँ से है, तो पहले से मौजूद जो चट्टान है धरती पर उस पर हवा का क्रिया होता है या उस पर जलधारा का क्रिया होता है, जिसके कारण वह छोटे-छोटे टुकड़ा में टूट जाता है और उसी टुकड़ा को क्या कहा जाता है, सेडिमेंट कहा जाता है। तो ऐसे कह सकते हैं पहले से जो मौजूद चट्टान है उस पर हवा, पानी या वर्षा के कारण क्या होता है, अपरदन होता है, जिसके कारण वह क्या होता है, छोटे-छोटे टुकड़ा में टूट जाता है और उसी टुकड़ा को क्या कहते हैं, सेडिमेंट या गाद या अवसाद कहते हैं। यही सेडिमेंट अगर लंबे अवधि तक एक जगह रह जाता है तो एक नए प्रकार के चट्टान का निर्माण करता है, जिसको क्या कहते हैं, अवसादी चट्टान कहते हैं। अब अगला कि अवसादी चट्टान को stratified rocks भी कहते हैं, परतदार चट्टान भी कहते हैं, क्योंकि इस प्रकार के चट्टान में क्या मौजूद होता है, परत मौजूद होता है। तो आग्नेय चट्टान और अवसादी चट्टान में एक प्रमुख अंतर यह भी है कि आग्नेय चट्टान में जहाँ की आपको परत मौजूद नहीं होता है, अवसादी चट्टान में परत क्या होता है, मौजूद होता है। तो कंपटीशन में क्वेश्चन पूछता भी है कि परतदार चट्टान के नाम से किसे जाना जाता है, तो हम लोग क्या कह सकते हैं, अवसादी चट्टान को का हो, क्या होता है, परतदारी क्या होता है, चट्टान होता है। तो इसको क्या रखना है, ध्यान रखना। और तो दो चीज़, पहला तो यह क्या होता है, अवसाद से निर्मित होता है। दूसरा यह परतदार चट्टान होता है। चूँकि इसमें परत होता है तो परतों के बीच में जीवाश्म यानी कि फॉसिल्स भी क्या होगा, मौजूद होगा। तो इस प्रकार का चट्टान आपका क्या रखता है, जीवाश्म रखता है। तो जहाँ की आग्नेय चट्टान आपका जीवाश्म नहीं रखता है, परतदार चट्टान sedimentary rock क्या रखता है, जीवाश्म रखता है। पृथ्वी का अधिकांश जो सतह है वह किससे निर्मित है, अवसादी चट्टान से क्या है, निर्मित है। तो यह भी बहुत सारी परीक्षाओं में पूछ दिया गया है कि किस प्रकार के सेल से आपको पृथ्वी का सतह निर्मित है, तो अधिकांशतः किससे निर्मित है, अवसादी चट्टान से निर्मित है। तो तीन पॉइंट, तीन चार पॉइंट हम लोग प्रमुख यहाँ से सीखे कि सेडिमेंट के एकत्रीकरण के कारण जिस चट्टान का निर्माण होता है उसे अवसादी चट्टान कहते हैं। अवसादी चट्टान एक परतदार चट्टान होता है। पृथ्वी का अधिकांश जो पृष्ठ है वह किससे निर्मित है, अवसादी चट्टान से निर्मित है और इस परत के बीच में आपका जीवाश्म मौजूद होता है। तो अवसादी चट्टान का अगर अभिलक्षण देख ले, characteristics देख ले, तो जो अवसादी चट्टान जो होता है वह छिद्रदार होता है और परमिएबल पारगम्य होता है। यह छिद्रदार और पारगम्य होने के कारण इसमें जल क्या हो सकता है, प्रवेश कर सकता है। और आखिर यह छिद्रदार क्यों होता है, तो यह छोटे-छोटे कणों से क्या होता है, निर्मित होता है। तो जहाँ की igneous rock आग्नेय चट्टान आपका कठोर होता था और छिद्रदार नहीं होता था, यहाँ पर अवसादी चट्टान क्या होता है, छिद्रदार होता है और पारगम्य होता है। दूसरा हम बताएं कि अवसादी चट्टान के अंदर क्या मौजूद होता है, फॉसिल्स यानी कि जीवाश्म मौजूद होता है, इसलिए इसको क्या कहा जाता है, जीवाश्म का भंडार गृह या जीवाश्म जीवाश्म ईंधन का भंडार गृह भी कहा जाता है। पेट्रोलियम सब है, यह किसमें मौजूद होता है, अवसादी चट्टान में मौजूद रहता है। पेट्रोलियम जो शब्द है यह किससे बना, पेट्रा जोड़ ओलियम। पेट्रा मतलब यहाँ पर क्या होता है, rock होता है। वैसा तेल जो चट्टान में मौजूद होता है उसको क्या कहते हैं, पेट्रोलियम कहते हैं। तो चूंकि अवसादी चट्टान sedimentary rock जीवाश्म रखता है, अतः यह फॉसिल फ्यूल्स भी, जीवाश्म ईंधन भी क्या करता है, रखता है। और sedimentary rock ना केवल सेडिमेंट से बनता है, बल्कि कुछ जीव जंतु बहुत दिनों तक धरती के अंदर गड़े रह जाते हैं तो वह भी पत्थर का रूप धारण कर लेते हैं और वह किस किस नाम से जाने जाते हैं, अवसादी चट्टान के नाम से जाने जाते हैं। जैसे पौधा का जो जीवाश्म है लंबे अवधि तक पृथ्वी के अंदर रह गया तो वह किसका रूप धारण कर लिया, कोयला का रूप धारण कर लिया। तो कोयला एक प्रकार का क्या हो जाता है, अवसादी चट्टान यानी कि sedimentary rock हो जाता है। तो अवसादी चट्टान ना केवल सेडिमेंट के एकत्रीकरण के कारण निर्मित होता है, बल्कि बहुत सारे जीव जंतु का पत्थर के रूप में रूपांतरण के कारण भी अवसादी चट्टान का निर्माण होता है। तो दो तीन पॉइंट हम लोग इसका अभिलक्षण में देखें कि यह छिद्रदार और पारगम्य होता है, इसके अंदर जीवाश्म मौजूद होता है और कुछ जीव जंतु के lithification के कारण भी, चट्टान में परिवर्तन के कारण भी अवसादी चट्टान का निर्माण होता है। अब देखते हैं अवसादी चट्टान का वर्गीकरण। तो अवसादी चट्टान को तीन भागों में बांट सकते हैं, यांत्रिक तौर पर निर्मित जिसको मैकेनिकली फॉर्म्ड कहते हैं, दूसरा केमिकली फॉर्म जिसको रासायनिक तौर पर निर्मित कहते हैं, और तीसरा ऑर्गेनिकली फॉर्म जिसको कार्बनिक रूप से निर्मित कहते हैं। तो sedimentary rock निर्माण के आधार पर तीन भागों में बांटा जा सकता है, यांत्रिक रूप से निर्मित अवसादी चट्टान, रासायनिक रूप से निर्मित अवसादी चट्टान एवं कार्बनिक रूप से निर्मित अवसादी चट्टान। अब आगे हम लोग देखते हैं। अब आ जाते हैं मैकेनिकली फॉर्म्ड sedimentary rock, यांत्रिक तौर पर निर्मित अवसादी चट्टान। जहाँ भी वर्ड मैकेनिकली रहे, यांत्रिक तौर पर रहे, इसका मतलब होता है बलपूर्वक। अब बलपूर्वक फोर्सफुली कहने का मतलब समझिए, अगर पहले से मौजूद कोई चट्टान है उस पर बहते जल के द्वारा, हवा के द्वारा या किसी अन्य बल के द्वारा उस पर क्या होता है, टूटता हो, तो वह क्या होता है, नए प्रकार के चट्टान का निर्माण करता है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, यांत्रिक तौर पर निर्मित अवसादी चट्टान। तो ऐसे भी कह सकते हैं कि वैसा अवसादी चट्टान जिसका निर्माण पहले से मौजूद चट्टान के टूटने के कारण, डिसइंटीग्रेशन के कारण होता है, उसको क्या कहते हैं, यांत्रिक तौर पर निर्मित अवसादी चट्टान कहते हैं। शर्त यहाँ पर क्या है कि अगर पहले से मौजूद चट्टान टूटेगा तो उसमें कोई रासायनिक परिवर्तन नहीं आना चाहिए, तभी वह क्या कहलाएगा, यांत्रिक तौर पर निर्मित अवसादी चट्टान। तो एक लाइन में अगर कह दिया जाए तो वैसा अवसादी चट्टान जिसका निर्माण पहले से रखे हुए चट्टान के डिसइंटीग्रेशन, टूटने के कारण होता है, उसको क्या कहा जाता है, यांत्रिक रूप से निर्मित अवसादी चट्टान कहा जाता है। और उस पर कौन सा बल लगेगा, किस बल के कारण टूटेगा, तो या तो हो सकता है जलधारा के कारण टूटे, पवन के कारण टूटे, या हिमखंड के मतलब फिसलने के कारण टूटे, तो यह क्या कहलाता है, यांत्रिक तौर पर निर्मित चट्टान कहलाता है। और मैकेनिकली फॉर्म्ड sedimentary rock को हम लोग क्लास्टिक sedimentary rock के नाम से भी जानते हैं। और इस प्रकार के चट्टान का उदाहरण कौन हो जाएगा, सैंडस्टोन, बालू का पत्थर, सेल हो गया, क्ले हो गया और कॉन्ग्लोमेरेट हो गया। यह सब क्या हो गया, मैकेनिकली फॉर्म्ड sedimentary rock, यांत्रिक तौर पर निर्मित अवसादी चट्टान का उदाहरण होता है। अब है यांत्रिक रूप से निर्मित अवसादी चट्टान। तो जैसा कि पहले, इससे पहले वाले प्रकार में बता दिए थे कि चट्टान टूटेगा परंतु उसमें कोई रासायनिक परिवर्तन नहीं आएगा, लेकिन इस प्रकार के अवसादी चट्टान में रासायनिक, रासायनिक तौर पर निर्मित अवसादी चट्टान में क्या होता है, रासायनिक क्रिया होता है। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि चट्टान जो होता है वह विभिन्न प्रकार के खनिजों से मिलकर बना होता है। कुछ ऐसे भी खनिज चट्टान में मौजूद होते हैं जो जल के साथ अभिक्रिया करके, जल के साथ रिएक्ट करके उस चट्टान को टुकड़ों में क्या कर देते हैं, तोड़ देते हैं। और तब जो अवसादी चट्टान का निर्माण होता है उसे यांत्रिक तौर पर निर्मित अवसादी चट्टान कहते हैं। तो हम कह सकते हैं यांत्रिक तौर पर निर्मित अवसादी चट्टान का निर्माण तब होता है जब चट्टान में मौजूद जो खनिज है वह जल के साथ क्या करता हो, अभिक्रिया करता हो और उस पेरेंट rock को, पहले से मौजूद जो चट्टान हो उसको क्या कर देता हो, तोड़ देता हो। ठीक है, कभी-कभी इस प्रकार के चट्टान का निर्माण कब होता है, जब समुद्र या झील जो है उसके जल का क्या हो जाए, वाष्पन हो जाए और नीचे में सिर्फ खनिज का क्रिस्टल रह जाए। और इस प्रकार का उदाहरण क्या होता है, हेलाइट होता है या जिप्सम होता है। तो रासायनिक तौर पर निर्मित अवसादी चट्टान दो तरह, तरह से निर्मित हो सकते हैं। या तो पेरेंट rock में मौजूद जो खनिज है वह जल के साथ अभिक्रिया करके उस चट्टान को क्या करे, तोड़ दे, और नहीं तो जो लेक है, झील है या कोई वाटर बॉडी है, जल निकाय है, उसके जल का वाष्पन हो जाए और नीचे में खनिज का क्रिस्टल रह जाए, वह जो खनिज का क्रिस्टल है वह किसका रूप धारण कर ले, अवसादी चट्टान का रूप धारण कर ले। तो इसको क्या कहेंगे, केमिकली फॉर्म sedimentary rock. और इस प्रकार के अवसादी चट्टान को क्या कहा जाता है, नॉन क्लास्टिक sedimentary rock भी कहा जाता है। इसका उदाहरण क्या हो जाएगा, dolomite, लाइमस्टोन, डोलोस्टोन या चौक जो हम लोग देखते हैं वो सब किसका उदाहरण हो जाएगा, यांत्रिक तौर पर निर्मित अवसादी चट्टान का क्या हो, सॉरी रासायनिक तौर पर निर्मित अवसादी चट्टान का क्या हो जाएगा, उदाहरण हो जाएगा। तो यांत्रिक तौर में क्या, यांत्रिक तौर से निर्मित अवसादी चट्टान में क्या होगा, सिर्फ बल लगेगा, पेरेंट rock टूट जाएगा। रासायनिक तौर पर निर्मित अवसादी चट्टान में क्या होगा, खनिज जो होगा वह जल के साथ क्या करेगा, अभिक्रिया करेगा, केमिकल चेंज उसमें हो जाएगा, तब क्या कहलाएगा, केमिकली फॉर्म्ड sedimentary rock. अब आते हैं ऑर्गेनिकली फॉर्म्ड sedimentary rock.
ऑर्गेनिकली फॉर्म sedimentary rock तो हम पहले भी बता चुके हैं कि जो पौधा है या जंतु है वर्षों पहले ज़मीन के अंदर दब गए और उस दबाव के कारण अब वह क्या हो चुके हैं, धीरे धीरे चट्टान का रूप धारण कर लिए हैं। और इस प्रकार का ही चट्टान क्या कहलाएगा, ऑर्गेनिकली फॉर्म्ड sedimentary rock कहलाता है, कार्बनिक रूप से निर्मित अवसादी चट्टान कहलाता है। ऑर्गेनिक मतलब यहाँ पर क्या होता है, जीव जंतु। तो पौधा या जंतु के अवशेष जो अब चट्टान में परिवर्तित हो जाता है उसे क्या कहते हैं, कार्बनिक रूप से निर्मित अवसादी चट्टान कहते हैं। इस प्रकार के चट्टान का उदाहरण क्या हो जाएगा, कोयला हो जाएगा, कोल हो जाएगा। तो अगर आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछ दे कि कोयला किस प्रकार के शैल यानी कि चट्टान का उदाहरण है, तो हम कह सकते हैं अवसादी चट्टान का क्या होता है, उदाहरण होता है। थोड़ा और डीप डीप चला जाए, थोड़ा परेशान करने के लिए दे दे कि किस प्रकार का अवसादी चट्टान है, तो यह कार्बनिक रूप से निर्मित अवसादी चट्टान होता है। इससे पहले वाले वीडियो में हम लोग आग्नेय चट्टान के बारे में अध्ययन किए हैं, अब हम लोग देख रहे हैं अवसादी चट्टान के बारे में। तो देखते हैं यहाँ पर आग्नेय चट्टान और अवसादी चट्टान के बीच प्रमुख अंतर है क्या। तो पहला तो जानते हैं कि आग्नेय चट्टान का निर्माण मैग्मा के ठंडा होने के कारण होता है, जबकि अवसादी चट्टान का निर्माण सेडिमेंट के एकत्रीकरण के कारण होता है। दूसरा जो पॉइंट है कि आग्नेय चट्टान जो होता है परतदार नहीं होता है, जबकि अवसादी चट्टान क्या होता है, परतदार होता है। तीसरा अंतर है कि आग्नेय चट्टान जीवाश्म नहीं रखता है, जबकि अवसादी चट्टान क्या होता है, जीवाश्म रखता है। तो ये प्रमुख तीन अंतर आग्नेय चट्टान और अवसादी चट्टान के बीच का हमको याद रखना, और बार बार एग्जाम में यह पूछता भी है। अब आ जाते हैं metamorphic rock, rock जिसको हम लोग कहते हैं रूपांतरित चट्टान। पहले मेटामॉर्फिक शब्द जान लेते हैं। तो मेटामॉर्फिक शब्द जो बना है वह मेटामॉर्फिस से बना है, जिसका मतलब होता है रूपांतरण या पूर्ण परिवर्तन। इस प्रकार के चट्टान का निर्माण कब होगा, जब किसी पहले से मौजूद चट्टान पर उष्मा पड़े या दाब का प्रभाव पड़े और वह पूरी तरह नए प्रकार के चट्टान में बदल जाए, तो वह नया प्रकार का चट्टान क्या कहलाएगा, रूपांतरित चट्टान कहलाएगा। तो हम लोग कह सकते हैं पूर्ववर्ती मौजूद चट्टान पर उष्मा या दाब के प्रभाव के कारण जो नए चट्टान का निर्माण होता है उस नए चट्टान को क्या कहते हैं, रूपांतरित चट्टान कहते हैं। और जो पहले से मौजूद चट्टान है वह आग्नेय चट्टान भी हो सकता है, अवसादी चट्टान भी हो सकता है, या स्वयं आपका रूपांतरित चट्टान भी हो सकता है। तो ऐसे भी कह सकते हैं जब आग्नेय चट्टान या अवसादी चट्टान पर उष्मा या दाब का प्रभाव पड़े और वह एक नए प्रकार के चट्टान में क्या हो जाए, बदल जाए, तब्दील हो जाए, तो वह नया प्रकार का चट्टान आपका क्या कहलाएगा, रूपांतरित चट्टान कहलाएगा। और ना केवल उष्मा और दाब का प्रभाव पड़े बल्कि उसमें कुछ केमिकल एक्शन भी हो जाए, कुछ रासायनिक अभिक्रिया भी हो जाए, कोई द्रव जाकर उसमें रासायनिक परिवर्तन भी कर दे, फिर भी क्या हो सकता है, नए प्रकार का चट्टान का निर्माण हो सकता है। तो ऐसे हम लोग ध्यान रखते हैं कि पहले से मौजूद चट्टान पर कुछ ऐसा परिवर्तन आए जिसके कारण वह चट्टान पूरी तरह एक नए चट्टान में क्या हो जाए, परिवर्तित हो जाए, तो वह नया चट्टान क्या कहलाएगा, आपको रूपांतरित चट्टान कहलाएगा। पहले से मौजूद चट्टान जो है वह कैसे नए चट्टान में बदलेगा, तो तीन तरीके से, या तो उस पर उष्मा का प्रभाव पड़ेगा, या तो उस पर दाब का प्रभाव पड़ेगा, या कोई द्रव का उस पर, फ्लूइड का उस पर क्या हो जाए, केमिकल एक्शन हो जाएगा, तभी वह जाकर क्या हो जाएगा, नए प्रकार के चट्टान में क्या हो जाएगा, बदल जाएगा। अब देखिए क्या होता है, अब जो नया चट्टान निर्मित होता है उसमें या तो खनिज में परिवर्तन आ जाएगा, नया खनिज ही बन जाएगा, और नहीं तो उसके रंग रूप में क्या हो जाएगा, परिवर्तन हो जाएगा। कुछ जो अस्थायी खनिज हैं अगर वह टूटते हैं या उस पर उष्मा का प्रभाव पड़ता है या दाब का प्रभाव पड़ता है, तो उसमें मौजूद जो तत्व है आपस में पुनः जुड़कर एक नए खनिज का क्या कर सकते हैं, निर्माण कर सकते हैं। तो ऐसे याद रखिए, मान लीजिए पेरेंट rock में पहले से मौजूद चट्टान में अगर अस्थायी खनिज हो तब जो रूपांतरित चट्टान बनेगा उसमें हो सकता है नए प्रकार के खनिज का क्या हो, मौजूदगी हो। और अगर उसमें अस्थायी खनिज मौजूद हो, स्टेबल मिनरल्स मौजूद हो, तब फिर नए प्रकार के खनिज का निर्माण नहीं होगा, हो सकता है सिर्फ उसका आकार और आकृति क्या हो जाए, बदल जाए। तो ऐसे समझिए मेटामॉर्फोसिस के दौरान क्या हो सकता है, तो मेटामॉर्फोसिस के दौरान या तो खनिज पूरी तरह बदल जाएगा, नए खनिज का निर्माण होगा, या आकार और आकृति में क्या हो जाएगा, अंतर आ जाएगा। अगर चट्टान में अस्थायी खनिज मौजूद होता है तब उसमें अगर उष्मा या दाब का प्रभाव पड़ेगा तब क्या होगा, पूरी तरह नए खनिज वाला चट्टान का निर्माण होगा। अगर पेरेंट rock में आपका अस्थायी स्टेबल मिनरल मौजूद है तब अगर उष्मा और हीट का उष्मा और प्रेशर का प्रभाव पड़ता है तब क्या होगा, नए प्रकार के खनिज वाला चट्टान निर्मित नहीं होगा, बस उसका क्या हो जाएगा, आकार और आकृति क्या हो जाएगा, बदल जाएगा। तो फिर से एक बार हम दोहरा देते हैं, रूपांतरित चट्टान का निर्माण जो होता है वह पहले से मौजूद चट्टान या तो आग्नेय चट्टान हो सकता है, या तो अवसादी चट्टान हो सकता है, या खुद रूपांतरित चट्टान हो सकता है, उसमें परिवर्तन के कारण हो, परिवर्तन हो जाए तब किसका निर्माण हो सकता है, रूपांतरित चट्टान का। परिवर्तन किसके माध्यम से हो सकता है, हीट के माध्यम से, उष्मा के माध्यम से, प्रेशर के माध्यम से, या फ्लूइड के केमिकल एक्शन के माध्यम से। अगर नया प्रकार का चट्टान जो बनेगा वो पहले वाले चट्टान के तुलना में पूरी तरह भिन्न होगा, यानी कि उसका जो खनिज होगा पहले वाले चट्टान की तुलना में पूरी तरह भिन्न होगा, या खनिज समान रह सकता है, उसका आकार और आकृति में क्या हो सकता है, परिवर्तन हो सकता है। तो रूपांतरित चट्टान का अभिलक्षण अगर देखा जाए तो अभिलक्षण में क्या होता है कि रूपांतरित चट्टान का निर्माण क्या होता है, उष्मा और दबाव के प्रभाव के कारण।
पहले वाले चट्टान में परिवर्तन के कारण होता है। यानी कि पहले वाले चट्टान में अगर उष्मा और दाब का प्रभाव पड़ेगा तो क्या हो जाएगा, रूपांतरित चट्टान का निर्माण हो सकता है। पूर्ववर्ती चट्टान में आग्नेय चट्टान हो सकता है, अवसादी चट्टान हो सकता है या पहले से मौजूद रूपांतरित चट्टान हो सकता है। तीसरा जो पॉइंट है कि रूपांतरित चट्टान का निर्माण न केवल उष्मा और दाब के कारण होगा बल्कि द्रव के रासायनिक क्रिया के कारण भी होता है। और रूपांतरित चट्टान क्या होता है, कठोर होता है और इसका जो विशिष्ट गुरुत्व जो होता है वह क्या होता है, उच्च होता है। और जो रूपांतरित चट्टान है वह खनिज में, खनिज संपदा में क्या होगा, समृद्ध होगा। अब देखते हैं टाइप्स ऑफ मेटा मेटामॉर्फिज्म, रूपांतरण का प्रकार क्या है। तो रूपांतरण तीन प्रकार का होता है, थर्मल मेटामॉर्फिज्म, डायनेमिक मेटामॉर्फिज्म और मेटासोमैटिक मेटामॉर्फिज्म। थर्मल मेटामॉर्फिज्म को आगे भी बदले हैं रीजनल मेटामॉर्फिज्म में और कॉन्टैक्ट मेटामॉर्फिज्म में। अब जाते हैं थर्मल मेटामॉर्फिज्म। थर्मल जो शब्द बना है थर्मा से बना। थर्मा मतलब क्या होता है, हीट होता है। अगर चट्टान पर उष्मा का प्रभाव पड़े और उष्मा के प्रभाव होने के कारण उस चट्टान में के संरचना में क्या हो जाए, परिवर्तन हो जाए या रासायनिक बनावट में क्या हो जाए, परिवर्तन हो जाए, तो इसको क्या कहा जाता है, थर्मल मेटामॉर्फिज्म कहते हैं। यानी कि मेटामॉर्फिज्म का वैसा प्रकार जिसमें किसी चट्टान के संरचना और रासायनिक बनावट में उष्मा के प्रभाव के कारण परिवर्तन आता है, उसको क्या कहा जाता है, थर्मल मेटामॉर्फिज्म कहा जाता है। थर्मल मेटामॉर्फिज्म दो प्रकार का, रीजनल मेटामॉर्फिज्म और कॉन्टैक्ट मेटामॉर्फिज्म। अगर परिवर्तन बड़े क्षेत्र को प्रभावित करे तो उसको क्या कहा जाएगा, रीजनल मेटामॉर्फिज्म। यानी कि उष्मा का प्रभाव बड़े क्षेत्र तक हो, चट्टान का बड़ा भाग जो हो प्रभावित हो तो उसको क्या कहेंगे, रीजनल मेटामॉर्फिज्म। अगर चट्टान का कम भाग क्या हो, प्रभावित हो उष्मा से, तो उसको क्या कहा जाएगा, कॉन्टैक्ट मेटामॉर्फिज्म। एक शब्द में, एक लाइन में अगर कह दिया जाए, उष्मा के कारण चट्टान में जो रूपांतरण होता है उसको क्या कहेंगे, थर्मल मेटामॉर्फिज्म। अगर रूपांतरण का प्रभाव चट्टान के बहुत बड़े क्षेत्र तक होता हो तो रीजनल मेटामॉर्फिज्म, अगर कम क्षेत्र में होता हो तो उसको क्या कहेंगे, कॉन्टैक्ट मेटामॉर्फिज्म। यानी कि उष्मा का जो प्रभाव है बहुत बड़े क्षेत्र में हो तो रीजनल मेटामॉर्फिज्म और कम क्षेत्र में हो तो कॉन्टैक्ट मेटामॉर्फिज्म। दूसरा है डायनेमिक। डायनेमिक मतलब क्या होता है, गति होता है। मान लीजिए कोई चट्टान है, उस इसके ऊपर का जो चट्टान है वह खिसक जाए, यानी कि स्लाइड कर जाए, तो नीचे वाले चट्टान पर दबाव लगाएगा, नीचे वाले चट्टान पर प्रेशर लगाएगा, जिसके कारण भी रूपांतरण आ सकता है। और इस प्रकार के मेटामॉर्फोसिस को क्या कहते हैं, डायनेमिक मेटामॉर्फोसिस कहते हैं। तीसरा है मेटासोमैटिक मेटामॉर्फिज्म। मेटासोमैटिक मेटामॉर्फिज्म किसको कहते हैं, कोई चट्टान है उसके अंदर गैस या द्रव प्रवेश कर गया, तब उसके भीतर कोई रासायनिक परिवर्तन लाए तो उसको क्या कहेंगे, मेटासोमैटिक मेटामॉर्फिज्म कहेंगे। ऐसे याद रखिए, उष्मा के कारण मेटामॉर्फिज्म हो तो थर्मल मेटामॉर्फिज्म, अगर प्रेशर दाब के कारण मेटामॉर्फिज्म हो तो डायनेमिक मेटामॉर्फिज्म, अगर फ्लूइड के केमिकल एक्शन के कारण हो या गैस के रासायनिक क्रिया के कारण हो तो उसको क्या कहेंगे, मेटासोमैटिक मेटामॉर्फिज्म कहते हैं। और रूपांतरित चट्टान के उदाहरण में क्या आ जाएगा, संगमरमर हो जाएगा, स्लेट हो जाएगा, नीस हो जाएगा, क्वार्टजाइट हो जाएगा, ग्रेनुलाइट हो जाएगा। ये सब एग्जाम में पूछता है, तो इन सब नामों को हम लोग क्या कर लेंगे, याद कर लेंगे। एक हम लोग क्या बना दिए हैं, आपका एक टेबल भी बना दिया है जिसमें लेफ्ट साइड बाएँ तरफ हम लोग पेरेंट rock के बारे में लिख दिए और दाहिने तरफ हम लोग metamorphic rock के बारे में लिख दिए हैं। जैसे ग्रेनाइट जो है उसमें अगर परिवर्तन आए तो किस प्रकार के metamorphic rock का निर्माण करेगा, तो नीस का। सेल में परिवर्तन आए तो स्लेट का निर्माण करेगा। चौक में अगर परिवर्तन आए तो मार्बल यानी कि संगमरमर देगा। गैब्रो में अगर परिवर्तन आए तो सरपेंटाइन देगा। सैंडस्टोन में परिवर्तन आए तो क्वार्टजाइट देगा। बेसाल्ट में परिवर्तन आए तो एम्फीबोलाइट या सिस्ट देगा। चूना पत्थर में अगर परिवर्तन आए तो संगमरमर, dolomite में परिवर्तन आए तो संगमरमर, कोयला में परिवर्तन आए तो क्या दे सकता है, ग्रेफाइट। कॉन्ग्लोमेरेट में परिवर्तन आए तो क्वार्टजाइट या फाइलाइट में परिवर्तन आए तो सिस्ट। तो इस चार्ट को याद रख लेंगे, अति महत्वपूर्ण चार्ट है, यह बार बार एग्जाम में पूछता है। लेफ्ट साइड हम लोग पेरेंट rock के बारे में लिख दिए और राइट साइड में हम लोग रूपांतरित चट्टान के बारे में लिख दिए हैं। ऐसे उलट के क्वेश्चन दे देगा कि नीस जो रूपांतरित चट्टान है वह किससे निर्मित हुआ है, तो क्या बोलेंगे, ग्रेनाइट से निर्मित हुआ है। और जैसा कि हम लोग जानते हैं ग्रेनाइट एक प्रकार का क्या है, igneous rock यानी कि आग्नेय चट्टान है। तो इस, इस चार्ट को हम लोग क्या रखेंगे, याद रखेंगे। अब देखते हैं हम लोग शैल चक्र, rock cycle कहते हैं। तो rock cycle होता क्या है, तो यह एक क्या है, जियोलॉजिकल प्रोसेस है जिसके तहत क्या होता है, तीनों प्रकार के rock में निरंतर, तीनों प्रकार के चट्टान, आग्नेय चट्टान, अवसादी चट्टान और रूपांतरित चट्टान में क्या होता है, निरंतर परिवर्तन होते जाता है। और तीनों प्रकार के चट्टान में निरंतर परिवर्तन में क्या होगा, तो पहले तो उनका निर्माण होगा, फिर वह टूटेंगे और फिर टूटने के बाद फिर से उनका पुनः क्या होगा, निर्माण होगा। यही क्या कहलाता है, शैल चक्र कहलाता है। किसी चट्टान का निर्माण, उसका टूटना और फिर से पुनः उसका निर्माण, इसी चक्र को क्या कहा जाता है, शैल चक्र कहा जाता है। शैल चक्र में क्या होता है, तीनों प्रकार के चट्टान एक दूसरे से क्या में क्या होते रहते हैं, परिवर्तित होते रहते हैं। आग्नेय चट्टान अवसादी में बदलेगा, अवसादी रूपांतरित चट्टान में बदलेगा और इसी तरह तीनों प्रकार के चट्टान एक दूसरे में क्या होते रहते हैं, बदलते रहते हैं। तो शैल चक्र से कुछ महत्वपूर्ण जो जानकारी है उसको ध्यान रख लेना है। शैल चक्र का जो दर होता है, जो स्पीड होता है, वो हर जगह समान नहीं होता। यह अलग-अलग जगहों पर क्या हो सकता है, अलग-अलग हो सकता है। कहीं पर शैल चक्र का प्रक्रिया का जो दर होगा वह क्या होगा, तेज होगा। कहीं पर इसका दर जो होगा वह क्या होगा, धीमा होगा। दूसरा कि शैल चक्र किस बल के कारण, किस ड्राइविंग फोर्स के कारण होता है, तो यह टेक्टोनिक मूवमेंट यानी कि विवर्तनी जो ये मूवमेंट है तथा जो हाइड्रोलॉजिकल साइकिल, साइकिल है, इस दोनों के बीच जुड़ाव के कारण होता है। तो क्वेश्चन दे दे कि जो शैल चक्र है उसके लिए ड्राइविंग फोर्स कौन सा है, किस बल के कारण होता है, तो टेक्टोनिक मूवमेंट और हाइड्रोलॉजिकल साइकिल के बीच इंटरेक्शन, जुड़ाव के कारण किसका होता है, निर्माण rock cycle सेल चक्र का निर्माण होता है। सेल चक्र में किसी भी पदार्थ का नाश नहीं होता, वे केवल एक रूप से दूसरे रूप में क्या होते हैं, बदल जाते हैं। मान लीजिए आग्नेय चट्टान टूटता है तो वह अवसादी चट्टान में बदल जाएगा, अवसादी चट्टान में पूरी तरह परिवर्तन होगा तो रूपांतरित चट्टान में क्या हो जाएगा, बदल जाएगा। लेकिन क्या होगा, जो पदार्थ है, मैटर है, वह लॉस्ट नहीं होगा, वह क्षय नहीं होगा। इसको चित्र के माध्यम से हम दिखा दिए, एक बार चित्र को गौर से आप क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं, तो उससे और बेहतर ढंग से समझ में आ जाएगा। इस चित्र के माध्यम से हम दिखा दिए हैं कि किस तरह से आग्नेय चट्टान अवसादी चट्टान में बदलता है, अवसादी चट्टान रूपांतरित चट्टान में बदलता है। जैसे बता दिए हैं कि आग्नेय चट्टान में क्या होता है, इसका वेदरिंग होता है, अपक्षय होता है तो सेडिमेंट में बदलता है, और वही सेडिमेंट एक जगह जमा हो जाता है तो किसमें बदलता है, sedimentary rock अवसादी चट्टान में। अवसादी चट्टान में जब उष्मा और दाब का प्रभाव पड़ता है तो किसमें बदल जाता है, रूपांतरित चट्टान में क्या होता है, बदल जाता है। अगर इस चित्र को गौर से देखेंगे तो अच्छे से हम लोग rock cycle या सेल चक्र समझ सकते हैं। इस वीडियो के माध्यम से हम अवसादी चट्टान और रूपांतरित चट्टान को बताने का प्रयास किए हैं। उम्मीद करते हैं कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो अपने मित्रों के साथ भी क्या कर सकते हैं, साझा कर सकते हैं। अगले वीडियो में हम लोग सेल से संबंधित, rock से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का एक सीरीज़ लाएंगे, जिसमें अभी तक जितने भी एग्जामिनेशंस में क्वेश्चन पूछे हैं वह उसमें रहेंगे। साथ साथ जो संभावित प्रश्न है उसको भी हम लोग क्या करेंगे, कंपाइल करेंगे। एक बार इस वीडियो को देख ले और अपने मित्रों के साथ भी साझा कर दें। धन्यवाद। Thank you.